मैं परिणीता, भाग चौदह। अब बताओ मुझ पर कैसी लगेगी ये साड़ी। मेरे पतिदेव बड़ी ही खुशी से खुद पर साड़ी लगाकर प्रदर्शन कर रहे थे और मैं उनकी खुशी देखकर हंस हंस कर पागल हो रही थी। अपने पति के तन पर साड़ी देखकर किसी भी औरत को अटपटा जरूर लगता, पर मैं सामान्य औरत न थी। अब तक आपने मेरी कहानी में पढ़ा, ये कहानी है मेरी भावनाओं की। एक आदमी से औरत बनकर जो भी मैंने अपने बारे में समझा, मेरे दिल से निकली इस कहानी में प्यार है, सुकून है, सेक्स भी है, और औरत होना क्या होता उसकी सीख भी। जब से होश संभाला है, मैं जानती हूँ कि मेरे अंदर एक औरत बसी हुई है, पर दुनिया की नज़र में मैं हमेशा प्रतीक, एक लड़का बनकर रही। कुछ साल पहले जब मेरी शादी परिणीता से हुई, तो उसे भी मेरे अंदर की औरत कभी पसंद न आई। हम दोनों पति पत्नी यूएस में डॉक्टर बन गए, पर मेरे अंदर की औरत हमेशा बाहर आने को तरसती रही। किसी तरह मैं अपने अरमानों को घर की चारदीवारियों के बीच सज संवर कर पूरा करती थी। पर आज से तीन साल पहले ऐसा कुछ हुआ जो हम दोनों को हमेशा के लिए बदल देने वाला था। उस सुबह जब हम सोकर उठे तो हम एक दूसरे में बदल चुके थे। मैं परिणीता के शरीर में एक औरत बन चुकी थी और परिणीता मेरे शरीर में एक आदमी। हमारे नए रूप में सुहागरात मनाने के बाद हमारा जीवन अच्छा ही चल रहा था और एक औरत के बदन में मैं बेहद खुश थी, पर परिणीता, जो अब मेरी पति थे। अब आगे। साड़ी के पल्ले को ऐसे अपने कंधे पर यूं फैलाते हैं और बाकी की साड़ी से अपने पूरे तन को ऐसे फैलाकर ढंक कर देखने से आपको बिना साड़ी को पहने ही बेहतर अंदाज़ा हो जाता है कि ये साड़ी पहनने के बाद आप पर कैसी लगेगी। अब बताओ मुझ पर कैसी लगेगी ये साड़ी। मेरे पतिदेव बड़ी ही खुशी से खुद पर साड़ी लगाकर प्रदर्शन कर रहे थे और मैं उनकी खुशी देखकर हंस हंस कर पागल हो रही थी। अपने पति के तन पर साड़ी देखकर किसी भी औरत को अटपटा जरूर लगता, पर मैं सामान्य औरत न थी। आज से तीन हफ्ते पहले तक मैं एक क्रॉस ड्रेस करने वाला आदमी थी और मेरे पति तब एक औरत होने के साथ साथ मेरी पत्नी परिणीता थे। मैंने ठान लिया था कि मैं अपने पति को साड़ी पहनने में सहयोग करूंगी। जिस स्थिति से मैं खुद गुजर चुकी थी, मैं नहीं चाहती थी कि वो भी उस डैक से गुजरे। हाँ जी, मेरे पति परिणीता को मैं साड़ी पहनने वाली थी।
जिंदगी भी कैसे कैसे खेल खेलती है, पत्नी ने पहनाई पति को साड़ी। जब मैं क्रॉस ड्रेसर थी, तब ना जाने क्यों, कितनी ही बार मैं इंटरनेट पर यह गूगल में खोजा करती थी, तब मेरी पत्नी परिणीता ने मुझे साड़ी पहनाना तो दूर, वह तो मुझे साड़ी में देखना तक नहीं चाहती थी। मैं सोचती थी कि दुनिया में क्या कोई भाग्यशाली क्रॉस ड्रेसर है जिनकी पत्नियाँ उनको सहयोग करती है और अपने हाथों से साड़ी पहनाती है। तब मुझे क्या पता था कि एक दिन मैं खुद ही औरत बन जाऊँगी और मेरी तब की पत्नी परिणीता मेरे पति बन जाएँगे। आदमी बनने के बाद भी परिणीता के अंदर दिल तो औरत का ही था और वो फिर से औरत की तरह से सजना संवरना चाहता था, पर उनके दिल में ये चिंता थी कि जब उन्होंने पहले मुझे हमेशा औरतों के कपड़े पहनने से मना किया था तो अब जब वह खुद आदमी बन चुके हैं तो कैसे वह अब औरतों के कपड़े पहने। इसी बात से मेरे पति दुखी थे। अब एक औरत के रूप में मुझे वह करना था जो मैं पहले एक आदमी होते हुए अपनी पत्नी से उम्मीद करती थी। मुझे एक सहयोगी पत्नी बनना था। मैं नहीं चाहती थी कि मेरे पति उस डेक से गुजरे जो मैंने सहा था। मैंने ठान लिया था कि मैं उनकी पत्नी, उन्हें अपने हाथों से एक बेहद खूबसूरत औरत बनाऊँगी। और इसीलिए मैं अपना पुराना क्रॉसड्रेसिंग का बक्सा लेकर उनके सामने बैठी थी और वो मेरी खरीदी हुई मखमली साड़ियों को खोल खोल कर अपने हाथों से छूकर अपने तन पर लगाकर देख रहे थे कि वो कौन सी साड़ी पहनेंगे। मैंने उन्हें अपनी ड्रेसेस भी दिखाई थी पर उन्हें कोई पसंद नहीं आई थी। उनके विचार में मेरी ड्रेस की चॉइस बड़ी खराब थी, पर छः फुट की औरत के कद के लिए अच्छी ड्रेस मिलना आसान भी तो नहीं होता। पर फिर भी आज बड़े दिनों बाद उनकी आँखों में मैं खुशी की चमक देख रही थी। प्रतीक, मानना पड़ेगा कि तुम्हारी साड़ियों की चॉइस बड़ी है, उन्होंने कहा। वो अब भी मुझे प्रतीक कहते हैं। आखिर में मैं प्रतीक ही हूँ, भले अब एक औरत के शरीर में हूँ। मैं मुस्कुरा दी। उन्हें साड़ियों को खोलते हुए देखकर मुझे बेहद खुशी मिल रही थी। वो एक एक साड़ी को खोलकर पल्ले को अपने कंधे पर लगाकर देखते, जैसे औरतें करती है। ये भी जिंदगी का अजीब पल था। परिणीता जब औरत थे तब उनका साड़ियों में कम और ड्रेस में ज़्यादा इंटरेस्ट था, पर अब इस नए जीवन में साड़ियों के लिए कितने उत्साहित लग रहे थे। वैसे सच कहूँ तो शायद उन्हें ज़्यादा खुशी इस बात की थी कि वह फिर से औरत होना महसूस करने वाले थे। जहाँ मैं उन्हें खुश देखने में खोई हुई थी, मेरा ध्यान ही न रहा कि मेरे पास उस बक्से में कुछ ऐसे कपड़े भी थे जो मुझे सेक्सी औरत की तरह महसूस करने में मदद करते थे।
मैं नहीं चाहती थी कि उनकी नज़र उन पर पड़े, पर अब तो देर हो चुकी थी। उन्हीं में से एक था मेरा ब्लाउज जो कि सच कहूँ तो बेहद सेक्सी था। उसमें पीठ काफ़ी खुली रहती थी और पीछे से हुक लगती थी। उन्होंने उसे उठाकर कहा, हम तो तुम्हें सेक्सी ब्लाउज पसंद है। इतना एक्सपोज तो मैं औरत होकर भी नहीं करता था। और ब्लाउज की कटोरियों को देखकर तो लगता है कि तुम्हें बड़े बूब्स बहुत पसंद है। वो मस्खरी कर रहे थे। अपने पति को साड़ी पसंद करते देख मुझे बेहद खुशी हो रही थी। अब वो मेरे जीवन का क्रॉस ड्रेसर वाला पहलू समझ सकते थे। पतिदेव, जब मैंने वो ब्लाउज सिलवाई थी तब मैं एक छः फुट की आदमी थी और जब छः फुट की औरत बनना हो तो स्वाभाविक दिखने के लिए बड़े बूब्स ही चाहिए। मैंने थोड़ा शर्माते हुए कहा। मुझे थोड़ी लाज तो आ ही रही थी क्योंकि मेरे क्रॉस ड्रेसर जीवन का पहलू मैं उनके साथ पहली बार इस तरह खुलकर शेयर कर रही थी और यह सच था कि परिणीता से कहीं अधिक सेक्सी ब्लाउज थे मेरे पास। चलो पतिदेव, अब तुमने साड़ी पसंद कर ली हो तो मैं तुम्हें तैयार कर दूं, मैंने कहा। मैं भी अपनी पहनी हुई साड़ी की प्लेट ठीक करते हुए उठी और उनसे बोली कि चलो अब कपड़े उतारो, मुझे तैयार करना है। मैडम, मैं तुम्हारे सामने कपड़े नहीं उतारूंगा, उन्होंने कहा। मेरे प्यारे पतिदेव, आपको याद न हो तो पिछले तीन हफ्तों में आपकी पत्नी बनकर रातों को मैंने आपको कई बार नग्न देखा है, तब तो आपको कोई परेशानी न थी। मैंने उनके चेहरे के बेहद करीब आकर कहा और उनके शर्ट के बटन खोलने लगी। भला वो उन हंसी रातों को कैसे भूल सकते थे जब मैंने पत्नी बनकर उनको सुख दिया था। मेरी सेक्सी मुस्कान से वो थोड़ा शर्मा गए। सुनिए मैडम, तुम भूल रही हो कि तुम्हें सिर्फ तीन हफ्ते हुए हैं औरत बने, जबकि मैं सालों तक औरत था। मुझे साड़ी पहनना आता है, मैं खुद पहन लूंगा, तुम्हें सिखाने की ज़रूरत नहीं है, उन्होंने कहा। मैं देख सकती थी कि उनमें अभी भी एक झिझक थी। एक सुंदर औरत से आदमी बन जाना और फिर आदमी होते हुए पत्नी के सामने साड़ी पहनना उनके लिए आसान नहीं था। वो मुझसे और इस स्थिति से थोड़ा बौखला गए थे। पर मैं भी एक प्यारी पत्नी थी। मैंने उन्हें अपने गले से लगा लिया और उनका सर अपने सीने पे रख दिया। मेरे स्तनों के बीच उन्हें ज़रूर प्यार महसूस हुआ होगा। फिर मैंने कहा, मैं जानती हूँ कि तुम एक सुंदर औरत थे, मैं जानती हूँ कि तुम खुद तैयार हो सकते हो, पर मैं भी जानती हूँ कि आदमी के शरीर को स्त्री रूप में संवारने में क्या क्या दिक्कत आती है। मुझ पर भरोसा करो।
मेरी बात मानते हुए उन्होंने अपने कपड़े उतार लिए। जब तक वे साड़ियां खुद पर लगा लगाकर पसंद कर रहे थे, मैं उन्हें देखकर मुस्कुराती हुई उनके पहनने के लिए पॉकेट ब्रा और हिप पैड लेकर आई। आखिर में उन्होंने एक लाल रंग की मखमली साड़ी अपने कंधे पर लगाई और उससे अपने तन को ढकते हुए मेरी ओर देखकर उत्साहित होकर बोले, ये कैसी लगेगी मुझ पर? उनका चेहरा खिल गया था। उन्हें देखकर मेरी आंखें भर आई। वो आज मेरी उन भावनाओं को महसूस कर रहे थे जो मैं पहले क्रॉस ड्रेस करते वक्त महसूस करती थी। वो साड़ी से अपने पूरे तन को ढकने की कोशिश कर रहे थे, पर एक चीज थी जो छुप न पा रही थी। मखमली साड़ी के स्पर्श से उनका पुरुष लिंग तंग गया था और साड़ी में वह उभर कर दिख रहा था। वो थोड़ा शर्मा गए। अपने अनुभव से मैं जानती थी कि एक क्रॉस ड्रेस करने वाले पुरुष के लिए कई बार ऐसा होना स्वाभाविक है। मैंने उसे नज़रअंदाज करते हुए उन्हें अपने हाथों से उन्हें हिप पैड वाली पैंटी पहनाई, पर एक औरत होते हुए तना हुआ लिंग ऐसे ही नज़रअंदाज नहीं हो जाता। उस लिंग को पैंटी के अंदर करते हुए मेरे तन में कुछ कुछ होने लगा, पर इस वक्त मुझे मेरे पति परिणीता को औरत बनाना था, न कि उन्हें पुरुष होने का शारीरिक सुख देना था। और फिर मैंने उन्हें बड़े प्यार से तैयार करना शुरू किया। मैं चाहती थी कि आज वो अपने पुरुष तन में वही नज़ाकत महसूस कर सके जो एक स्त्री महसूस करती है। इसलिए आज मैंने उन्हें साटिन की पेंटी और ब्रा पहनाई और फिर मैचिंग पेटीकोट, और फिर धीरे धीरे प्यार से उनके तन पर साड़ी लपेटकर प्लेट बनाने लगी। मेरे नाजुक हाथों का स्पर्श शायद उन्हें स्त्री होने का सुख भी दे रहा था। और वैसे भी कोई भी औरत आपको बता सकती है कि कितनी प्यारी भावना है जब कोई और औरत आपको प्रेम से साड़ी पहना रही हो। मैंने उनके ब्लाउज पर साड़ी चढ़ाते हुए पूछा, आप खुला पल्ला पसंद करेंगे या प्लेट किया हुआ? उन्होंने मेरी आंखों में देखा पर कुछ न बोल सके। मैंने ही निश्चय किया कि वो खुला पल्ला पहनेंगे। खुला पल्ला जब प्यार से आपके हाथों पर स्पर्श करता है, वह जो स्त्रीत्व की भावना जगाता है वह एक पल में ही एक क्रॉस ड्रेसर को बेहद ही भावुक स्त्री बना सकता है। जब मैं पल्ले को उनके ब्लाउज पर पिन से लगा रही थी, उन्होंने अपने हाथों से मखमली पल्ले को छूते हुए अपनी आंखें बंद कर ली। मैं जानती थी कि वह क्या अनुभव कर रहे थे। आखिर मैं भी पहले एक क्रॉस ड्रेसर रह चुकी थी। हमने तय किया कि आज वो खुले पल्ला रखेंगे। स्त्रीत्व महसूस करना हो तो खुले पल्ले से बेहतर कुछ नहीं है। आखिर गिरते हुए पल्लू को संभालने की नजाकत ही कुछ और होती है।
फिर मैंने उन्हें एक कुर्सी पर बैठाया ताकि मैं उनका मेकअप कर सकूँ। उन्होंने मेरा हाथ पकड़ कर कहा, thank you प्रतीक, पर मैं मेकअप खुद कर सकता हूँ। मुझे मेकअप करना आता है। पतिदेव, पहले तो कहिए कि मैं मेकअप कर सकती हूँ। अब आप एक औरत है। मेरी बात सुनकर उन्होंने एक औरत की तरह शर्मा कर नजरें झुका ली। पर आज मैं आपको मेकअप करने नहीं दूंगी। पुरुष के चेहरे को स्त्री की तरह निखारना एक अलग कला है जो अभी आपको आती नहीं है। पर मैं अच्छी तरह जानती हूँ। मेरा भरोसा करिए, मैं आपको बेहद सुंदर औरत बनाऊंगी। हम दोनों मुस्कुराए और जल्द ही मैंने उनका मेकअप भी कर दिया। मेकअप के बाद वो उस साड़ी में बेहद ही आकर्षक औरत में तब्दील हो गए थे। आखिर क्यों ना होते, मैंने वह साड़ी बहुत सोच समझकर खरीदी थी उस तन के लिए। और आज मुझे खुद पर बड़ा गर्व था कि मैंने बहुत सलीके से उन्हें साड़ी पहनाई थी और मेकअप भी बहुत अच्छा कर सकी थी। मैं फिर उनकी कुर्सी के पीछे से आकर अपने हाथों को उनके गले पर रखकर कुर्सी को शीशे की ओर घुमाया। परिणीता अब खुद को देख सकते थे। उन्हें यकीन ही न हुआ कि उनका पुरुष तन इतनी सुंदर औरत में तब्दील हो सकता था। एक हाथ से उन्होंने अपने ब्लाउज की ऊपर की साड़ी की बॉर्डर के ऊपर फेर कर देखा और फिर अपने चेहरे को हाथ लगाने लगे। उनकी आंखों में आज खुशी के आंसू थे। परिणीता अब एक औरत बन चुके थे और औरत बनने की खुशी उनके चेहरे पर साफ झलक रही थी। जानू, आज मैं एक भी आंसू और नहीं देखना चाहती, मैंने उन्हें प्यार से गले लगाते हुए कहा। वो भावुक होते हुए मुस्कुरा दिए। Thank you प्रतीक, पर मेरे बालों का क्या होगा? उन्होंने अपने सर के छोटे छोटे बालों को हाथ लगाते हुए कहा। मैं तो इसी पल के इंतजार में थी। सभी क्रॉस ड्रेसर जानते हैं कि जब तैयार होने के बाद अंत में आप लंबे बालों का विग लगाते हैं तो मानो एक पल में ही जादू हो जाता है। और मैं चाहती थी कि यह जादुई पल वह खुद अनुभव करे। और जैसे ही मैंने उन पर विग लगाया, वो खुशी के मारे उठ खड़े हुए और अपने हाथों को हवा में फैलाकर अपनी साड़ी के पल्लू को लहराते हुए गोल गोल घूमने लगे। उनके शरीर में छुपी हुई मेरी पत्नी परिणीता वापस आ गई थी। उनको खुशी में झूमते देख मेरी आंखों में भी खुशी थी। और फिर हमने एक दूसरे को गले लगा लिया। उनके सीने से लगकर मैं भी बेहद खुश थी। आपका शरीर चाहे जैसा हो, साड़ी आपके तन की सभी कमियों को छुपा देती है, ये तो क्रॉस ड्रेसर बड़े अच्छे से जानते हैं। मेरे पति भी अब आकर्षक औरत लग रहे थे, बस उन्हें मेरी तरह खुला पल्लू संभालने का अनुभव न था। सुनिए, क्योंकि आपका नाम परिणीता तो अब मेरा हो चुका है।
क्या आपने अपने स्त्री रूप के लिए कोई नया नाम सोचा है? हाँ, वही नाम जिस नाम से तुम इस रूप में रहा करती थी। अलका। अलका, यही नाम मैं उपयोग करती थी जब मैं प्रतीक से औरत बन जाया करती थी। अलका का मतलब होता है खूबसूरत बालों वाली लड़की, और वही तो बनती थी मैं। और अब मेरे पति, मेरी सहेली अलका बन चुके थे। आज हम दोनों के बीच एक नए रिश्ते की शुरुआत हो रही थी। सच कहूँ तो हमारे तन एक दूसरे में बदलने का सबसे बड़ा फायदा यही हुआ था। भले औरत का तन पाने की मुझे बहुत खुशी थी, पर सबसे ज्यादा खुशी इस बात की थी कि मुझे अब एक सहेली मिल गई थी जिसके साथ मैं औरत होने का पूरा आनंद ले सकती थी। मैं परिणीता और मेरी प्यारी सहेली अलका। अगले भाग में हम दो सहेलियों की हॉट रात के बारे में पढ़ना मत भूलिएगा, जब हम दो सहेलियां दो जिस्म एक जान हो गई थी। अगला भाग मेरी इस कहानी का अंतिम भाग होगा, तो पढ़ते रहिए और फेसबुक पर हमारे पेज को पसंद करना न भूलिएगा।